एक सेकंड, AK mishra जी, AK mishra जी, जरा बख्श दीजिए उनको।
इस बिल में मेंशन किया है कि जब तक इस बिल में मेंशन किया है कि जब तक
एक सेकंड, AK mishra जी, AK mishra जी, जरा बख्श दीजिए उनको। के उपकरणों पर जो जो चीजें इस्तेमाल की जाती है, ट्रैक्टर दूसरी चीजें, उसके पार्ट्स पर टैक्स लगा दिया गया।
पैदा ही कितना होता है आप वही बता दीजिए जरा।
अरे आप क्या बोल रही है मैम, आप अपनी ही पार्टी को कॉन्ट्राडिक्शन कर रही हैं।
यूरिया की कीमत इस बार,
दुग्ध उत्पादन में हम नंबर वन है, अन्न उत्पादन में हम आज की डेट में आत्म कोविड पीरियड में भारत पूरे दुनिया को खिला रहा है। कौन से पार्टी की आप प्रवक्ता बन के बैठी हैं? और वो आपकी ही पार्टी ने किया है, हरित क्रांति आपकी ही पार्टी ने
अरे तो
ठीक है,
लिया है, और बोल रहे
तभी तभी तो नजर गई है
ठीक है, हम लोग चूंकि चर्चा के
हैं कहाँ हम आत्मनिर्भर
लोगों की।
आखिरी हिस्से में मेरा एक सवाल
है।
अगर अगर खेत, अगर किसान नहीं होता,
छूट जाएगा प्रियंका गुप्ता जी से। मैं एक सवाल, एक सेकंड,
कुछ पढ़ के आया
किसान नहीं होता तो
ठीक है, एक सेकंड,
करिए मैडम, अपनी
अर्थव्यवस्था भी चौपट हो
प्रियंका गुप्ता जी,
ही पार्टी को
जाती पूरी तरीके से। अर्थव्यवस्था को
प्रियंका
कॉन्ट्राडिक्ट मत करिए, कुछ
संभाला किसने है?
गुप्ता जी, प्रियंका गुप्ता जी, एक
डाटा रखिए।
अर्थव्यवस्था को
सेकंड,
आपके जैसे प्रवक्ता ही बैठ के आपको ही
किस व्यक्ति ने संभाल रखा है? और आपने क्या
एक
बोला गया है आंदोलन
किया?
सेकंड, AK mishra
जीवी।
इस बिल में मेंशन किया है कि जब तक जब तक कमोडिटीज के रेट 200% नहीं बढ़
जी, AK mishra जी, जरा बख्श दीजिए उनको। प्रियंका गुप्ता जी, मेरा सवाल ये है,
जब
जाते
प्रियंका गुप्ता जी,
आपके सवाल का जवाब
तब तक हम उसमें
प्रियंका गुप्ता जी,
यह है, सुनिए,
सरकार कोई उसमें इंटरवीन नहीं करेगी।
एक सेकंड, प्रियंका गुप्ता जी,
सारी सरकारों ने
ऐसा क्यों किया है आपने?
AK mishra जी, ये जो स्थिति बनती हुई जा रही है, चाहे वो आंदोलन जीवी कहा जाए या परजीवी कहा जाए या फिर क्रोनी जीवी कहा जाए या फिर उस पर चंदा जीवी कहा जाए या फिर उस पर दंगा जीवी कहा जाए, ये स्थिति जिस तौर पर जारी है, ऐसा लग रहा है कि चुनावी मौसम में यूपी का पंचायती चुनाव है, आगे आने वाले दिनों में पांच राज्यों के चुनाव है 2022 में, फिर उसके बाद में यूपी उत्तराखंड सारे चुनाव है। ये चुनावी मौसम की गर्माहट का ही असर है क्या? ये कैसे इसको देखा जाए?
चुनावी मौसम की गर्माहट का असर नहीं है। एक्चुअली क्या है, बहुत सारी चीजें समय के अनुसार मोनोटोनस हो जाती है, कुछ ना कुछ नवीनता, क्रिएटिविटी सब लोग लाना चाहते हैं, चाहे वो पक्ष हो चाहे विपक्ष हो, और चीजों को और अच्छे तरीके से डिफाइन करने के लिए, जनता तक पहुंचाने के लिए, अपने समर्थकों या विरोधियों तक पहुंचाने के लिए एक प्रहार करना और कन्विंस करना, दोनों चीजें के लिए मैं बोल रहा हूं। इस तरीके की एग्जैक्ट टर्मिनोलॉजी का यूज किया जाता है जो पूरे मैटर को, पूरे मामले को और बारीकी से एक्सप्लेन कर सके। तो ये जितने भी टर्मिनोलॉजी नए आए हैं, चाहे पक्ष या विपक्ष की तरफ से, उसमें कुछ मैसेज है, उसमें कई हित साधे जा रहे हैं। अपनी बात को कन्विंस करना, पक्ष विपक्ष एक दूसरे के ऊपर आरोप लगाना, उनको कमजोर करना, तो टर्मिनोलॉजी का जो असर होता है वो इस तरीके से है और इसलिए प्रयोग किए जा रहे हैं। रही बात दूसरी चीज, जो इस डिबेट का जो एक मेन पहलू ये है कि ये जो आंदोलन हो रहा है, देखिए सबसे पहली चीज ये है कि आंदोलन जीवी शब्द अगर पूरे भाषण को सुनेंगे, कुछ खास लोगों को के लिए किया गया है, जो किसान बैठे हैं, जो रियल में किसान हैं, जो इस बिल से पॉजिटिव या निगेटिव वे में, अभी मैं बात नहीं कर रहा हूं, प्रभावित होंगे, चाहे अच्छे या बुरे तरीके से। कुछ ऐसे भी लोग वहां पे पहुंचे हैं जिनका कि एग्रीकल्चर इस बिल से, ठीक है आप एक नागरिक हैं, एक सरोकार है, लेकिन डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इंपैक्ट नहीं है। अब वो अच्छा यहां पे भी वहां पे भी हर जगह पहुंच रहे हैं, कोई काम ही नहीं है, जो कि हर आंदोलन में प्रेजेंट रहते हैं, चाहे किसी भी फील्ड। आप
नहीं तो इसमें बहुत सारे लोग, AK mishra जी ये भी जाना, इसमें गलत क्या है? अगर कुछ लोग हैं मुद्दों के साथ में हर जगह खड़े होते हैं, किसी के साथ का मुद्दा हो, चाहे वो स्टूडेंट्स का हो, टीचर्स का हो, किसानों का हो, व्यापारियों का हो, सभी जगहों पर वो लोग जाते हैं, अपनी उनकी आवाज में आवाज मिलाते हैं, क्या इसमें कुछ गलत है?
देखिए बिल्कुल मैं आपको बताता हूं, किसी भी आंदोलन को भड़काना, भड़काने का मतलब अगर आप किसी दूसरे पक्ष से हैं या निष्पक्ष हैं, आप वहाँ जा रहे हैं, चीजों को जो किसी भी आंदोलन की एक लीडरशिप होती है, आप उस लीडरशिप, वो लीडरशिप से बात करनी चाहिए रेदर देन। अब मैं आपको बताऊं, कुछ पत्रकार ऐसे भी गए हैं जो प्रश्न पूछ रहे हैं, प्रश्न उनका 10 मिनट का लंबा प्रश्न है, यानी वो उत्तर पहले ही बता दे रहे हैं कि भाई आपको ये बोलना है कि, मतलब यही बोलना है कि ये चीज गलत है, उनके प्रश्न पूछने का तरीका। तो जो ऐसे तत्व हैं, अगर आप जा रहे हैं तो आप अपना स्टैंड लेके जाइए, आपका अपना व्यू होना चाहिए कि हाँ ये सही है, ये गलत है, रेदर देन वहां पे जा करके कि आप आग को भड़काएं, आपका उस चीज से कोई भी मतलब नहीं है, आप अपनी भी रोटी सेकें, किसानों के ऊपर भी आप कुछ गलत या सही चीज करें, पक्ष के ऊपर भी विपक्ष के ऊपर भी आप करें। कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने आंदोलन नहीं किया है? कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने जरूरत पड़ने पे चंदा नहीं लिया है? कौन सी ऐसी पार्टी है जिसने फ्री में चीजों को नहीं दिया हो पब्लिक का? तो कहने का मतलब यह है कि जो सरकार है, 11 राउंड की बात हुई है, मैंने खुद इस चीज को बोला है, कई डिबेट में मैंने ये बोला है कि ठीक है, अगर आपको कोई चीज गलत लगती है तो आप बातचीत करिए सरकार से, आप ओपन माइंड से बात करिए ना, हर चीज गलत थोड़ी है।
नहीं AK mishra जी, पीएम modi ये कह रहे हैं, कृषि मंत्री ने यह भी कहा कि हम ये समझ ही नहीं सका, सके कि इसमें काला क्या है, समझा ना सका विपक्ष, समझा ना सके किसान कि अब तक क्या है। किसान ये कह रहे हैं कि हमने 11 दौर की बातचीत में यही तो समझाया है, हम इसीलिए पहले कह रहे थे कि साहब आप वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए या, या वीडियो के जरिए इसका लाइव प्रसारण कर दिया जाए। सरकार अगर करा देती तो लोगों के सामने बात आती, जैसा कि राज्यसभा और लोकसभा का पूरा सेशन चलता है कि कौन क्या कुछ बोल रहा है। तो सवाल यह है कि ये, ये कौन भ्रमित कर रहा है?
नहीं, वीडियोग्राफ जो, जो हाँ, जो लाइव लाइव प्रसारण की बात है, मैं उनको ये बोलता हूं कि पत्रकारों का, न्यूज चैनलों का इसमें बहुत बड़ा रोल है।
किसान भ्रमित है, किसान गलत बयानी कर रहे हैं।
जितने भी किसान हितैषी नेता हैं, पत्रकार हैं, एक लाइव डिबेट आप लोग करवाइए ना, किसान नेता को बुलाइए, कृषि के एक्सपर्ट को बुलाइए, पॉलिटिकल एक्सपर्ट को बुलाइए और एक एक पॉइंट पे डिबेट हो जाए, डिस्कशन हो जाए। तो उससे ये लोग क्यों दूर भाग रहे हैं? मीडिया के सामने ये लोग आएंगे नहीं। पक्ष या कैसी भी मीडिया हो, गलत हो सही हो, आप मीडिया के तीन चीजें किसान आंदोलन वाले रट रहे हैं। मैं तो यही बोल रहा हूं कि हेल्दी डिस्कशन हो, हो सकता है सरकार की हठधर्मिता हो, हो सकता है किसानों की हठधर्मिता हो, ना समझ पा रहे हो एक दूसरे को, उसके लिए एक्सपर्ट हैं। दूसरी सबसे बड़ी चीज है, मैं आज ही आ रहा था, मैंने इसी बॉर्डर पे देखा है जो गाजियाबाद के बॉर्डर पे लगा हुआ है, किसानों ने एक बहुत बड़ा बैनर लगाया हुआ है जो रोड पे लिखा रहता है, हाईवे पे जो लिखा रहता है कि आगे गाजियाबाद मेरठ 50 किलोमीटर दूर है, उसके ऊपर पूरा, पूरा उन्होंने ये लिखा हुआ है कारपोरेट भगाओ देश बचाओ। अब मैं सारे किसानों से पूछता हूं कि ये लिखने का मतलब है व्यापारी भगाओ देश बचाओ। छोटा व्यापारी हो बड़ा व्यापारी हो, क्या उनकी उपयोगिता नहीं है क्या राष्ट्र निर्माण में?
जाहिर तौर पर देश के, देश के राष्ट्र निर्माण और अब इकोनॉमिक कंडीशन में इन्हीं, इन, इनकी उपयोगिता है, बहुत है, लेकिन ऐसे आंदोलन से कुछ लोग अलग-अलग तरह के पोस्टर लगाते हैं, लेकिन उसके मुद्दे पर अनिल मिश्रा जी रिस्पॉन्ड कीजिएगा AK mishra जी को, अनिल मिश्रा जी और AK mishra जी को लाया जाए।
व्यापारियों की उपयोगिता नहीं है क्या राष्ट्र निर्माण में जो आप उनको भगाना चाहते हैं? भाई नहीं, जब्बार सुनिए, अंधे हो करके आप व्यापारियों के विरोध में, आप अंधे हो के बिना लॉजिक।
अनिल मिश्रा जी, आप सहमत हैं AK mishra जी की बातों से?
क्या प्रश्न क्या है आपका?
AK mishra जी ने जो बातें कही कि जो बात सरकार कह रही है और किसान अभी तक समझा नहीं सके, विपक्ष अभी तक समझा नहीं सका, किसानों का जिस तरीके से रवैया सामने आता है, जाहिर तौर पर इन तमाम चीजों के बीच में सरकार जो कह रही है वो ठीक कह रही है।
नहीं देखिए, मैं खुल के बोलता हूँ, ठीक है, सरकार अपनी तरफ से प्रयास कर रही है, लेकिन सर, विपक्ष अगर कुछ गलत करे तो समझ में आता है, या किसान आंदोलन के नेता कुछ गलत करे तो समझ में आता है, लेकिन सरकार को झूठ नहीं बोलना चाहिए। सरकार ने एक नहीं कई मौके पर झूठ बोले। मैं वो उसको साफ शब्दों में बता देता हूं। ग्यारह दौर की वार्ता होती है, दसवें दौर तक अगर याद हो तो कृषि मंत्री निकलते थे, प्रेस के सामने आते थे, पूरे देश के सामने कहते थे बड़े खुशनुमा माहौल में बात हुई है। उन्होंने अपनी बातें समझाई। पहली मीटिंग के बाद से बता रहा हूं, पहली मीटिंग में निकले थे तो बोले थे बहुत कुछ समझ में आ गया, कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स रह गई हैं, अगली मीटिंग में हम लोग बैठ के समाधान निकाल निकाल लेंगे। दूसरे में निकले तो यही वर्ड यूज हुआ, तीसरे में निकले तो यही वर्ड यूज हुआ। दस मीटिंग तक उनको प्रॉब्लम समझ में आती रही। ग्यारहवें मीटिंग के बाद अगर वो आज ये कहते हैं सदन में खड़े होके कि मुझे ये नहीं समझा पाए कि समस्या कहां है, तो मैं बताता हूं समस्या कहां है। समस्या यहां है, कोरोना काल में जब पूरा विश्व बंद था तब ऐसी क्या आफत आ गई थी जो किसान, जिस किसान के भरोसे आपने पूरे कोरोना से लड़ा, पूरा भारत जिंदा हुआ है, ऐसे कृषि बिल में क्या इमरजेंसी आई थी कि अध्यादेश के द्वारा यह बिल लाया गया। अध्यादेश के द्वारा अगर बिल लाया जाता है तो पार्लियामेंट में रखने के पहले आज तक का रूल है कि हर बिल को स्टैंडिंग कमीशन या किसी पार्लियामेंट कमीशन के पास भेजा जाता है। पूरा सदन चिल्लाता रहा। ऐसी क्या मजबूरी थी कि पहली बार इस बिल को नहीं भेजा गया। उसके बाद राज्यसभा में जिस ढंग से इस बिल को पास कराया गया है, ये भारतीय इतिहास का एक, एक स्पेशल, अब उसको कौन सा दिन कहें, ये इतिहास लिखा जाएगा। मैं इसलिए कहता हूं, एक भी संगठन से बात हुई होती, एक भी संगठन से आप किसा, किसानों का बिल था, किसानों के संगठनों से आप बात की होते, कुछ कमी ज्यादा इसमें जो होती
AK mishra जी रिस्पॉन्ड कीजिएगा।
हाँ सुनिए, मैं आपको बता रहा हूँ,
वो निकाल लिया जाता। लेकिन अब इसको तोड़ मरोड़ के पेश करने के लिए आप फाइनली आके बोल दें मेरे ये समझ में नहीं आया कि समस्या कहां है, तो आप इससे समझ लें कि कितना समस्या को समझने का प्रयास किया जा रहा है।
मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मेरे मित्र अनिल मिश्रा जी जो बोल रहे हैं कि भाई 10 राउंड 11 राउंड तक बात हुई, सरकार ने बोला बड़े खुशनुमा माहौल में बात हुई। साहब, बात तो खुशनुमा माहौल में ही हुई है ना। क्या बात में सरकार ने लाठी डंडे चलवाए क्या? कोई गमनुमा माहौल बना? तो कोई भी नेता अगर बोलेगा बात म्यूचुअल हुई, सब लोग बैठे थे वहां पे, कोई आपत्तिजनक चीजें या घटना नहीं हुई, तो माहौल तो खुशनुमा था। भले किसी कंक्लूजन पे पहुंच पाए, कन्विंस कर पाए, हो पाए, वो बात दूसरी है। दूसरी चीज जो इन्होंने बोली कि भाई ऐसे बिल को इस तरीके से प्रेजेंट करने की क्या जरूरत है, किसी से बात करना चाहिए। 70 सालों में आप देखेंगे पचासों कमेटियां बैठी हैं, पचासों रिपोर्ट आई हैं। ऐसा नहीं है कि सरकार ने आज सुबह बोला कि भाई ये 4 पन्ने का बिल बना दो, हम पास कर रहे हैं। पूरे पिछले 70 साल का भारत के कृषि इतिहास का, ग्लोबल कृषि इतिहास का उन्होंने डाटा लिया होगा, एनालिसिस किया होगा, तैयारी पहले से रही होगी कि किसानों की किसी समस्या को दूर कैसे किया जाए। मैं एक चीज और बता देना चाहता हूं, जरूरी नहीं है कि ये आइडियल बिल है और इसको ला, लागू करते ही सारी समस्याएं दूर हो जाए।
होगा पर है कि नहीं ये कौन बताएगा? अगर वो होता।
इंप्लीमेंटेशन का पार्ट अलग होता है। ये बिल भी मैच्योरिटी पे पहुंचेगा, कुछ हो सकता है दो साल चार साल के बाद छह महीने के बाद संशोधन करना पड़े, लेकिन सवाल ये नहीं है कि गवर्नमेंट के दिमाग में बैठे बैठे आया जी बिल ले आ दो। सारी रिसर्च का डाटा होता है इंडिया के पास, एक एक चीज का, सारी चीजों के बेसिस पे इन्होंने तैयार किया है।
आपके सारी बातों से सहमत हैं, आपके सारी बातों से सहमत है AK mishra जी, मगर मनोज मैं आऊंगा, लेकिन AK mishra जी रिस्पॉन्ड कीजिएगा अनिल mishra जी की बातों का।
देश के शासक है, जनता आपके सामने जाएगी।
ये तमाम स्थितियां ऐसी हैं जबकि अब ऐसा लग रहा है कि साहब सरकार इन तमाम चीजों पर अब सुनने वाली नहीं, किसान हटने वाले नहीं, समस्या का समाधान कोई दिख नहीं रहा है।
देखिए, दो चीजें हैं, हमारे जितने भी मित्र इंक्लूडिंग सरकार की भी मैं बात करूं, अगर कोई ये बोले कि जी इस बिल की डिमांड नहीं हुई थी, मैं बोलता हूं आजादी और उसके पहले से हमेशा से डिमांड रही है, वो चाहे दूसरे तरीके से रही हो।
जी बिल्कुल।
हर साल बात होती है कि किसानों की स्थिति को कैसे सुधारा जाए। हर साल किसान फांसी लगा करके मरते रहते थे, हर साल चर्चा होती थी कि किसानों की स्थिति को कैसे सुधारा जाए। यानी किसानों की स्थिति को कैसे सुधारा जाए, इसकी डिमांड सारी पार्टियों ने, किसानों ने, सारे बुद्धिजीवियों ने हमेशा सत्तर साल से होते रहे हैं, प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से।
तो आप क्या किसानों को बेच देंगे क्या? बेच देंगे किसानों को?
अब है क्या सर, सुन लीजिए, सुन लीजिए पहले तो। प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तरीके से मुद्दा एक ही है कि किसानों की इनकम को कैसे बढ़ाई जाए। आपने शुरू में बोला कि नौकरशाहों की तनख्वाहें 121 परसेंट बढ़ गई, किसानों की भी जो है इनकम बढ़ी है, लेकिन 20 या 21 परसेंट आजादी के बाद से।
जी
उसको उस लेवल पे लाने के लिए किसानों को उनकी उपज का मूल्य मिलेगा कहां से सर? मार्केट से ही मिलेगा ना, मिलेगा तो मार्केट से ही ना। ये सारा बिल मार्केट को और एग्रीकल्चर को क्लब करने की एक जरूरत है। मैं एक चीज और बोलता हूं, जो लोग दुग्ध पालन मतलब जीव जंतु पाल करके दुग्ध उत्पादन का काम कर रहे हैं, जो मछली पालन का काम कर रहे हैं, जो मीट एक्सपोर्ट कर रहे हैं या उसका काम कर रहे हैं, वो बड़े प्रॉफिट में रहते हैं।
जी जी
यानी एग्रीकल्चर एलाइड सेक्टर का, एग्रीकल्चर जो प्योर सेक्टर है वो प्रॉफिट में क्यों नहीं है? क्योंकि मार्केट से क्लब अभी तक डायरेक्टली नहीं हुआ था। ये मार्केट से क्लब होने की कवायद है, बहुत सारी कमियां हो सकती हैं। मैं तो बोलता हूं अपने संविधान में भी पचासों कमियां हैं, कॉन्ट्राडिक्टरी चीजें हैं, तो अब क्या करें कि जी संविधान को रद्द कर दो। जो किसान बोल रहे हैं कि बिल में कमियां हैं, बिल रद्द करो जी, संविधान में कमियां हैं तो संविधान रद्द करो, ये नहीं है। सवाल ये है कि देखना यह चाहिए क्या उपयोगिता है। आप सरकार के साथ फिर से बैठ के बात करें, एक्सपर्ट को इंक्लूड करके करें।
नहीं तो मैं मैं आप ही की बात को जी मैं आप ही की बात को लेकर के मैं जिस रिपोर्ट का हवाला दे रहा था कि 1970 से लेकर 2015 के बीच की एक रिपोर्ट थी, 150 गुना ज्यादा सरकारी मुलाजिमों की तनख्वाहें बढ़ गई, किसानों की आय 18 फीसदी बढ़ी।
आपने सही बोला। हम्म।
क्या इस कानून से ये बैलेंस सही हो जाएगा, ठीक हो जाएगा?
बिल्कुल, देखिए आप अगर इकोनॉमिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे, मैं ये बोलता हूं सारी समस्या का जड़ ये है, किसान भी यही बोल रहे हैं और 70 सालों में जो भी उपाय हुए हैं वो यही हुए हैं कि किसानों की इनकम अभी भी सबसे कम रह गई है, कैसे बढ़ाया जाए। इनकम कहां से होगी सर, आप मुझे बताइए। इनकम तो व्यापारी देगा ना, और उन्हीं व्यापारियों के लिए इन्होंने बोर्ड लगा के रखा हुआ है। ये जो टिकैत साहब बैठे हैं, मैं आके देख रहा था, बोर्ड लगाया है, कारप-, कारपोरेट भगाओ देश बचाओ।
और व्यापारी वसूलेगा किससे ये भी बता,
कहां भाई, आप खुद पैदा कर लो, खुद खरीद भी लो, सारी एमएसपी पूरे देश में लागू है, 6% लोगों को एमएसपी का फायदा मिल रहा है, बाकी किसानों के पास आज तक एमएसपी का फायदा क्यों नहीं पहुंचा सर?
व्यापारी वसूलेगा आम जनता से। अरे आप ये बता दीजिए व्यापारी वसूलेगा किससे, इसका इम्पैक्ट किस पर पड़ेगा? आम जनता पे ही तो पड़ेगा, महंगाई भी तो बढ़ेगी। व्यापारी तो कमाने के लिए बैठा है, व्यापारी कमाने के
देखिए, होना यह चाहिए, खरीद कोई भी करे, उचित दाम पे करे,
खरीद कोई भी करे उचित दाम
लिए बैठा है, व्यापारी दाम
फायदे में
पे करेगा
देने के लिए नहीं बैठा हुआ है।
किसान रहे, चाहे प्राइवेट आदमी खरीदे, चाहे
कि मन मर्जी दाम पे कर ले।
व्यापारी जो है भूख का सौदागर
इंडिविजुअल आदमी खरीदे,
सौ रुपए कुंटल
बनेगा और रोटी को जो
चाहे कोई नेता
खरीदवाएंगे हम,
है व्यापार करेगा वो रोटी का,
खरीदे, चाहे गवर्नमेंट खरीदे,
सौ रुपए कुंटल धान
और इसका इम्पैक्ट आम
किसानों को मूल्य
खरीदवाएंगे mishra.
जनता पर पड़ेगा।
मिलना चाहिए। तो एक बार आप बिल के प्रावधान को समझिए,
तो
अरे नेता गवर्नमेंट ही खरीदती है क्या?
मार्केट को क्लब होने दीजिए, उसका रिस्पॉन्स देखिए कि मार्केट के, के साथ अगर एग्रीकल्चर को क्लब करते हैं, फिशरीज की हालत सुधर गई सर, दुग्ध उत्पादन की हालत सुधर गई, जो उसमें इन्वॉल्व थे किसान उनकी हालत सुधर गई, तो एग्रीकल्चर की भी तो हालत आप सुधरने दीजिए ना।
आम आदमी नहीं रहता इस देश में? इस देश में आम आदमी रहता है। आप ये बताइए, ये उद्योगपति क्या चंदा देने के लिए बैठा हुआ है? उद्योगपति अपना प्रॉफिट देखेगा ना, वो तो सौदागर है, वो तो भूख का सौदा करेगा, वो तो रोटी को लॉकर में बंद करेगा कल को।
एक बार मार्केट को क्लब तो होने दीजिए आप किसानों के साथ, मार्केट को उनके दरवाजे पे और उनको मार्केट के दरवाजे पे फ्री होके पहुंचने तो दीजिए।
अरे एग्रीकल्चर की हालत आप सुधारिए ना, एमएसपी, एमएसपी दीजिए ना, एमएसपी की गारंटी करिए।
अगर कोई कमी होती है, सरकार बिल ला सकती है तो सरकार बिल को निरस्त भी कर सकती है, सुधार भी कर सकती है।
अगर एमएसपी की गारंटी हो जाती है तो अपने आप ऑटोमेटिकली चीजें सुधर जाएंगी, किसान को उसका प्राइस मिल जाएगा। वो आप कर नहीं रहे हैं, आप वही कर दीजिए ना जो किसान चाहता है, वो आप कर दीजिए, दे दीजिए किसान को।
अरे मैम, किसान जितना चाहता है उससे ज्यादा करने की कोशिश की गई है।
आम आदमी को क्यों परेशान कर रहे हैं, किसानों को क्यों परेशान कर रहे हैं, क्यों वो सड़कों पर बैठा हुआ है?
अरे मैम, आप कुछ डाटा देखिए, मैं आपको बताता हूं। 7000 मंडियां अपने देश में है, पचहत्तर, पचहत्तर करोड़ किसान है।
अरे उससे ज्यादा मत दीजिए, वही तो कह रहा है किसान हमें उतना दे दीजिए जितनी हमें जरूरत है, हमें उससे ज्यादा नहीं चाहिए।
एक मंडी के ऊपर कितने किसानों का लोड है आप अनुमान लगा सकती हैं।
आप क्यों उस पे मेहरबान हो रहे हैं इतना, जब उसको नहीं समझ में आ रहा है, उसको सिर्फ इतना समझ में आ रहा है कि उसको एमएसपी की गारंटी दे दीजिए, जो भी खरीदे उसका जो है उसका प्रॉपर मूल्य दे दे।
6% ये मंडियों की व्यवस्था ऐसी है कि 6 लेयर की दलाली है और 6% किसानों की खरीद केवल मंडी तक होती है। 94% किसानों को तो मंडी का फायदा ही नहीं मिलता है ना, क्यों नहीं मिला अभी तक?
अरे छह परसेंट हो रही है तो हंड्रेड परसेंट कर दीजिए ना। दुख तो इसी बात का है, रोना इसी बात का है, पूरी जनता यही कह रही है कि एमएसपी की गारंटी कर दीजिए, हंड्रेड परसेंट एमएसपी दीजिए।
अरे बताइए ना, तो 94% किसानों की खरीद की उपज को कौन खरीदेगा? आप खरीदेंगी? आप खरीदेंगी कि विपक्षी पार्टियां की बीजेपी घर पे जाके खरीदेगी?
आपका स्वागत करेंगे, हम भी आपका स्वागत करेंगे, पूरी देश की जनता आपका स्वागत करेगी और किसान आपका स्वागत करेंगे।
देखिए, हठ धर्मिता नहीं होनी चाहिए, आप अपने एजेंडे से मत बोलिए।
आप कर दीजिए ना, आप कर क्यों नहीं रहे हैं उस बात को?
इकोनॉमिक्स के पॉइंट से समझिए, 60 साल आपके हाथों में सत्ता थी, क्यों नहीं किसानों की आमदनी को आपने बढ़ा दिया?
अरे एजेंडा हमारा कहाँ है, हम तो विपक्ष में बैठे हैं, एजेंडा तो सरकार का चला रही है।
आम, अरे इसके पहले तो आप ही राजा थे मैम, इसके पहले राजा तो आप ही थे ना, तो किसानों की समस्या क्यों नहीं सॉल्व हुई?
हम विपक्ष वाले तो सिर्फ किसानों की आवाज को बुलंद कर रहे हैं, हम कोई एजेंडा नहीं चला रहे हैं सर यहाँ पे बैठ के। हमारी तो इतनी रिक्वेस्ट है, किसानों की बात मान लीजिए, बेचारे वो जिस तरह से सड़कों पर बैठे हुए हैं, अपना काम धंधा छोड़ के, अपना परिवार छोड़कर, कुछ तो, कुछ तो आप जो है मन में अपनी संवेदनाएं लाइए किसानों के लिए।
उपज बढ़ गई, हर चीज बढ़ गई, लेकिन उनकी आमदनी नहीं बढ़ी।
क्या कहाँ गई आपकी संवेदनाएं? यही किसान आपको वोट देकर बिठाता है, आपको सिर्फ संवेदनाएं ही तो दिखानी है जो आप व्यापारियों के लिए दिखा रहे हैं, आज वो थोड़ी सी किसानों के लिए दिखा दीजिए।
कहां संवेदनाओं में कहां कमी है, आप मुझे बताइए ना। मेरी संवेदनाओं में कोई कमी नहीं है, सरकार की संवेदनाओं में कमी होती तो 11 राउंड, 11 राउंड बातें थोड़ी होती।
क्यों रोटी को आप लॉकर में बंद करने की कोशिश कर रहे हैं? उसका इंपैक्ट सिर्फ किसानों पर नहीं पड़ेगा, उसका इंपैक्ट देश की आम जनता पर भी पड़ेगा और ये बात लिख के रख लीजिए पड़ेगा।
आपके टाइम पे भी एक बार किसानों ने आंदोलन किया था, संवेदना दिखाते हुए आपने गोली चलवाई थी। राम मंदिर का आंदोलन हुआ था तो 11 राउंड बात नहीं हुई थी, 11 राउंड गोलियाँ चल गई थी।
आप ये बताइए कि
आप जरा अपने इतिहास को देखिए, आपके टाइम पे जब आंदोलन हुए थे तो गोलियाँ चली थी कि नहीं चली थी?
अरे राम मंदिर की बात ना करें कृपया, यहाँ पर मुद्दा किसान है, किसान पे बात करें, हम और आप मिलकर ही समस्या का समाधान कर सकते हैं।
अरे हमसे नहीं,
यहाँ पर जो चर्चा हो रही
ठीक है
आप तो हमारी बातों को मानने के लिए
है उसको थोड़ा सा जो है
ठीक है
तैयार ही नहीं,
हम
ठीक है
आप तो सिरे से खारिज कर
मुद्दे पर आ जाएं।
ठीक है ठीक है
रहे हैं कि गलत है। मैं बोल रहा हूं आपको कमी दिखती है, लॉजिकल
ठीक है।
अरे हम नहीं
एक्सपर्ट के साथ
मैं मैं मैं
मानेंगे ना, आप सत्ता
बात करिए,
मैं ठीक है,
में बैठे हुए हैं यहाँ पर मनोज जी,
लेकिन मार्केट को
मैं
उनसे बताइए ना, वो बात
क्लब होने दीजिए,
मैं एक पॉइंट एक पॉइंट AK mishra जी,
मानेंगे आपकी।
मार्केट को क्लब होने दीजिए
विपक्ष का काम है सिर्फ
AK mishra जी,
किसानों के साथ।
जनता के मुद्दों को उठाना, और आज ये जो
AK mishra जी, ठीक है, एक सेकंड, प्रियंका गुप्ता जी, प्रियंका
बिना
मुद्दा है वो
गुप्ता जी,
व्यापारी के, बिना
सिर्फ इतना है कि
प्रियंका गुप्ता जी,
व्यापारी के
किसान को एमएसपी की गारंटी
प्रियंका गुप्ता जी,
किसानों को मूल्य नहीं मिलेगा, देश भी नहीं
चाहिए और कुछ नहीं चाहिए किसान को।
ठीक है, एक सेकंड, एक सेकंड, AK mishra जी, AK mishra जी, एक एक बहुत छोटा सा, एक बहुत छोटा सा बिंदु, AK mishra जी, एक बहुत छोटा सा बिंदु है।
चलेगा। जो आप लोग व्यापारियों को ये, ये जो बना रहे हैं माहौल ना कि व्यापारी किसान को लूट लेगा, ये गलत आइडिया है।
आज मैं, आज मैं जब दफ्तर आ रहा था, बहुत सारे लोगों ने इस बात को कहा कि यार डेली डिबेट आप करते हो, रोजाना इस मुद्दे को लेकर चर्चाएं होती है, सरकार अगर एमएसपी को लीगलाइज कर दे, सरकार के लिए क्या आफत आ जाएगी?
अरे रोटी भूख का सौदा करना बंद करे ये सरकार, भूख की सौदागर बनने की जो कोशिश कर रही है वो नहीं चलेगा इस देश में। इस देश में किसानों का जो है उचित मूल्य मिलना चाहिए, बात उस पर होनी चाहिए, उस पर होगी बात।
इस मुद्दे को कैसे समझे AK mishra जी?
सर देखिए, मैं,
रोटी का व्यापार नहीं
एक
मैं, मैं,
करने की बात
सेकंड, प्रियंका गुप्ता जी,
मैं दो चीज बोलता हूं।
होनी चाहिए यहाँ पर।
प्रियंका गुप्ता जी, सरकार अगर लीगलाइज कर दे, क्योंकि जिस तरीके से अगर देखा जाए साल 2000 से 2021 के बीच में डीजल की कीमत, पेट्रोल की कीमत 2001 में कहां थी और अब कितनी हो चुकी है, किसानों के गेहूं की कीमत कितनी होती थी तब और अब कितनी बढ़ी है, बहुत थोड़ा सा फर्क हुआ है।
देखिए रही
इसीलिए एमएसपी किसान चाहता है कि उसको लीगलाइज कर दिए, बाहर के लोग भी एमएसपी पर खरीदने के लिए बाध्य हो जाए। हालांकि वो एमएसपी भी उसकी समीक्षा फिर से किए जाने की जरूरत है कि क्या इसको और ज्यादा बेहतर किया जाए। क्या दिक्कत है एमएसपी को लीगलाइज करने में?
नहीं, नहीं, आप मुझसे पूछ रहे हैं।
जी जी,
देखिए, मैं इस चीज को भी फेवर करता हूं कि ऑल ऑफ सडन एमएसपी को, हालांकि सरकार ने बोला है एमएसपी थी, है, रहेगी और अभी भी लागू है।
नहीं, आजकल जैसी है वैसी ही रहेगी,
अब नहीं, अभी तक तो जो उनके प्रधानमंत्री जी ने बोला है कि वो रहेगी।
हाँ जैसे अभी है वैसे रहेगी। ये किसान नहीं चाहते ना, किसान ये चाहते हैं कि जितनी उनकी खरीदारी हो बेच सके, वो एमएसपी पे बेचे।
सुनिए सुनिए, नहीं नहीं, मैं आपको बता रहा हूं, दो चीजें हैं। मैं इस चीज के फेवर में हूं कि किसानों के लिए एक न्यूनतम मूल्य का निर्धारण होना चाहिए, चाहे कोई भी खरीदे, ठीक है, और बिचौलियों को हटा दिया जाए, वो फायदा किसानों को मिले। दूसरी चीज, सरकार को ये लगती है कि आगे चार सालों में, दस सालों में, पंद्रह सालों में एग्रीकल्चर, देखिए मांग हमेशा से होती रही है कि एग्रीकल्चर को इंडस्ट्री का दर्जा दिया जाए, इंडस्ट्री का ये मांग हो रही है कि नहीं हमेशा से। जब किसान और उनकी उपज अपने पैरों पे खड़े हो जाएं, एक बार मार्केट को इंटर तो करने दीजिए। ये जो हवा बना रहे हैं कि व्यापारी किसान का घर बार लूट लेगा, बिना व्यापारी के आप देश चला लेंगे? कौन सा देश बिना व्यापार के टिकेगा?
नहीं तो उसका कुछ विकल्प भी तो होगा, उसका विकल्प होगा क्या mishra जी ना?
नहीं नहीं, उस
अमेरिका, अमेरिका बयालीस, बयालीस लाख करोड़ रुपए खर्च देता है सब्सिडी किसानों को। अगर बात करें कनाडा की, 12 लाख करोड़ रुपए देता है, जापान 8 से 10 लाख करोड़ रुपए देता है।
सर वहां का एग्रीकल्चर सिस्टम आप देखेंगे, वहां कितने परसेंट किसान है, पहली चीज।
अगर
हमारे यहाँ भी सारी सरकारों ने बहुत सब्सिडी दी है और दे रहे हैं सर। बिजली का बिल आप देखिए किसानों के लिए क्या है, यूरिया वगैरह पे जो सब्सिडी
नहीं, मैं कह रहा हूं चलिए आप सब्सिडी भी मत दीजिए, किसानों को डीजल खरीदने के लिए कोई ऐसा मैकेनिज्म बना दीजिए उसमें उनको सस्ता मिल जाए। इस बार के बजट में यूरिया की, यूरिया की कीमत बढ़ा दी गई सर।
नहीं देखिए, अब नहीं नहीं देखिए, केवल डीजल, केवल डीजल की ही बात नहीं है, केवल डीजल की ही बात नहीं है।
सर यूरिया की कीमत बढ़ा दी गई। अब सोचिए, किसानी के उपकरणों पर, सामानों पर टैक्स
देखिए, किसानों का फ़ायदा
सरकार,
लगा दिया गया है,
इन, इनसे कहाँ देखा जाएगा? इन्हें तो उद्योगपतियों का फ़ायदा देखना है।
सरकार देखिए एक चीज बताऊं, केवल एक सेक्टर ऐसा है जिसके इनकम पे टैक्स नहीं होता है, एग्रीकल्चर, यानी जो खेती में पैदा होता है मेरे ख्याल से उस पे टैक्स नहीं होता है।
मगर उसके उपकरणों पर जो जो चीजें इस्तेमाल की जाती है, ट्रैक्टर दूसरी चीजों, उसके पार्ट्स पर टैक्स लगा दिया गया।
पैदा ही कितना होता है, आप वही बता दीजिए जरा।
अरे आप क्या बोल रही है मैम, आप अपनी ही पार्टी को कॉन्ट्राडिक्शन कर रही हैं।
यूरिया की कीमत इस बार
दुग्ध उत्पादन में हम नंबर वन है, अन्न उत्पादन में हम आज की डेट में आत्म कोविड पीरियड में भारत पूरे दुनिया को खिला रहा है। कौन से पार्टी की आप प्रवक्ता बन के बैठी हैं? और वो आपकी ही पार्टी ने किया है, हरित क्रांति आपकी ही पार्टी ने
अरे तो
ठीक है,
लिया है, और बोल रहे
तभी तभी तो नज़र गई है
ठीक है, हम लोग चूंकि इस चर्चा के
हैं कहां हम आत्मनिर्भर
लोगों की।
आखिरी हिस्से में मेरा एक सवाल
हैं।
अगर अगर खेत, अगर किसान नहीं होता, किसान
छूट जाएगा प्रियंका गुप्ता जी से। मैं एक सवाल, एक सेकंड,
कुछ पढ़ के आया करिए
नहीं होता तो
ठीक है, एक सेकंड,
मैडम, अपनी
अर्थव्यवस्था भी चौपट हो
प्रियंका गुप्ता जी,
ही पार्टी को
जाती पूरी तरीके से। अर्थव्यवस्था को
प्रियंका
कॉन्ट्राडिक्ट मत करिए, कुछ
संभाला किसने है?
गुप्ता जी, प्रियंका गुप्ता जी, एक
डाटा रखिए।
अर्थव्यवस्था को
सेकंड,
आपके जैसे प्रवक्ता ही बैठ के आपको ही
किस व्यक्ति ने संभाल रखा है? और आपने क्या
एक
बोला गया है आंदोलन
किया?
सेकंड, एक मिश्रा
जीवी,
इस बिल में मेंशन
जी, एक मिश्रा जी, जरा
हाँ
किया है कि जब तक, इस बिल
बख्श दीजिए उनको, सेकंड, एक
आंदोलन जीवी,
में
मिश्रा जी, एक मिश्रा जी,
हाँ।
मेंशन किया है कि जब तक जब तक कमोडिटीज के रेट 200 परसेंट नहीं बढ़
जरा बख्श दीजिए उनको। प्रियंका गुप्ता जी, मेरा सवाल ये है,
जब्बार,
जाते
प्रियंका गुप्ता जी,
आपके सवाल का जवाब
तब तक हम उसमें
प्रियंका गुप्ता जी,
यह है, सुनिए,
सरकार कोई उसमें इंटरवीन नहीं करेगी।
एक सेकंड, प्रियंका गुप्ता जी,
सारी सरकारों ने सारी सरकारों ने अपनी जरूरत और समझ के हिसाब से किसानों की मदद की है।
ऐसा क्यों किया है आपने? आप बताइए कि तीस रुपए की जो चीज़ मिलती है जब तक साठ रुपए की नहीं हो जाएगी तब तक गवर्नमेंट उसमें कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगी।
ठीक है, हो सकता है सरकारों के पास रिसोर्सेस कम रहे हो, कभी कम या ज्यादा रहा हो, और उनको सहूलियत देने की जरूरत है,
क्या ये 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 इसका असर किस पे पड़ेगा? इसका असर खरीदने वाली आम जनता पर भी तो पड़ेगा, जो आम जनता।
ठीक,
लेकिन सहूलियत के साथ साथ उनको आत्मनिर्भर बनाना भी जरूरी है।
ठीक है, ठीक है, आप एक, आप, आप एक उम्मीद की निगाह से चीजों को देखें। प्रियंका गुप्ता जी, मेरा एक डायरेक्ट सवाल है, मेरे जी,
मैं तो पॉजिटिव ही देखता हूं हर चीज को।
आता है और विपक्ष उसके विरोध में खड़ा होता है।
ए के मिश्रा जी, आखिरी कमेंट, आखिरी कमेंट सर, ये कांग्रेस पार्टी के इस मूव को आप कैसे देखते हैं?
देखिए
सेफ गेम अब खेला है जिससे पार्टी को भी फायदा पहुंचेगा?
देखिए है क्या, अपना अपना भला यहाँ पे सब लोग देख रहे हैं, किसानों का भला ना तो किसान नेता देख रहे हैं। मैंने एक ही चीज बोला, मार्केट अगर किसानों से जाके जुड़ता है, हो सकता है उसके परिणाम बाद में बुरे आए, लेकिन एक प्रयोग करके देख लेने में क्या बुराई है।
ठीक है,
हो सकता है किसानों की जन्म जन्मांतर की समस्या सुलझ जाए।
ठीक है। और आखिर में एक सवाल मैं अखिलेश यादव के बयान पर,
प्राइस तो, दाम तो आपको मार्केट से ही मिलेगा सर, राजनीतिक पार्टियां आपको नहीं देंगी।
ए के मिश्रा जी, AK mishra जी, अखिलेश यादव का यह कहना चंदाजीवी क्या उनको नुकसान पहुंचाएगा? क्योंकि नैरेटिव सेट करने में बीजेपी को तो आप जानते हैं।
नहीं, नहीं मुझसे पूछ रहे हैं।
जी जी
नहीं देखिए, अब चंदा जी भी अगर इन्होंने ये बोला है तो ये देखिए है क्या, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना। अगर आप कोई भी नैरेटिव सेट कर रहे हैं, इन्होंने पहले भी बहुत सारे नैरेटिव सेट किए, मैं विपक्ष की बात करता हूं, सारे नैरेटिव जाके फेल हो जा रहे हैं। अब अगर इन्होंने ये नैरेटिव सेट किया है तो अब बीजेपी वालों का इनके ऊपर क्या प्रहार रहेगा, वार प्रतिवार क्या रहेगा, कितने, कितने स्टैंड ये जो है ले पाएंगे, कितनी देर तक टिक पाएंगे।
जी,
ठीक है, अगर नैरेटिव की लड़ाई चल रही है तो लड़िए ना, लोकतंत्र में तो है ही, आपने खुद बोला।
ठीक है। और नैरेटिव की लड़ाई जहां पर होती है वहां पर अभी तक बीजेपी को ही मास्टरमाइंड के तौर पर देखने को मिलता रहा है।
अब किसका नैरेटिव हावी रहता है ये तो आगे वक्त बताएगा।
ऐसी स्थिति में जी।